So hello everyone, I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC channel के अंदर। तो अगर आप आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल से आप लोग ज़रूर से जुड़ें। अब देखो, एक बहुत मेजर डेवलपमेंट हुआ है, आज ही का डेवलपमेंट है, और जिसमें जो मेजर ये इवेंट है जिसे हम Miss World 2023 का जो इवेंट है ये KASHMIR के अंदर होगा। और लास्ट टाइम जब ये इवेंट हुआ था वह हुआ था 1996, तो काफ़ी समय पहले, ऑलमोस्ट अराउंड 27 ईयर्स बिफोर ये इवेंट आपका हुआ था। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट होता है वर्ल्ड लेवल में, सबकी जो नज़र है वो इस रीज़न पे रहती है। तो इस सेशन के अंदर we will try to understand इसके पीछे रीज़न क्या है और एक एनालिसिस करेंगे कि ऐसा जो इवेंट है उसका इंटरनेशनल लेवल पे क्या रोल है, इंडिया के लिए इसका क्या बेनिफिट है, ये सारी चीज़ें हम लोग जो है we will discuss. अभी एक छोटा सा आप देखोगे तो एक इवेंट चल भी रहा है श्रीनगर का जो रीजन है वहाँ पे श्रीनगर में चल रहा है, वहाँ पे जो भी इस एरिया से हैं, ख़ासतौर से फैशन इंडस्ट्री से हैं, वो लोग अभी गैदर भी हुए हैं। एंड उसी में अनाउंसमेंट भी आपका किया गया कि जो 71st Miss World 2023 contest होगा वो KASHMIR के अंदर इसी साल के आखिरी हिस्से में जो है वो किया जाएगा, जिसमें 140 देश होंगे। और अभी G20 की मीट भी मई के अंदर हुई थी, इस वजह से एक कॉन्फिडेंस भी बिल्ड हुआ कि हाँ जो वहाँ पे सिचुएशन है वो काफ़ी अधिक, आप कह सकते हैं उसमें काफ़ी अधिक परिवर्तन भी है। और G20 event जब सक्सेसफुल हुआ तो एक पॉजिटिव जो मैसेज है या पॉजिटिव परसेप्शन है वो आगे की तरफ आपका गया। अब ये चीज़ अनाउंस की गई थी, एक प्रेस ब्रीफिंग आपकी की गई जिसमें लाइक Miss World आपकी Carolina, Miss India Sini Shetty, Miss World, Miss World Caribbean Amy, Miss World England, ये सब लोग प्रेजेंट थे और इन्होंने इसका अनाउंसमेंट किया। अब इस चीज़ को समझते हैं, ये तो चलो एक इन्फॉर्मेशन हो गई कि आखिर एक इवेंट हो रहा है, G20 की इवेंट हुआ था, इसके बाद ये जो Miss World का इवेंट है ये भी एक बड़ा इवेंट है, ये इवेंट आपका हो रहा है जो पहले आपका एक बार 1996 में ऑलरेडी हो चुका है और अब इस पर, इस पर अनाउंसमेंट किया गया है। अब इस मैप के माध्यम से समझना है हमें कि ये जो इवेंट है ये किस तरीके से हमारे लिए helpful है। इसके लिए इस पूरे मैप को आप ध्यान समझो, हमारे लिए दो जगहें बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ये हमारा जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है और दूसरा हमारा ये जो Jammu and KASHMIR region important है। अब इन दोनों रीजन को समझना, इधर हमारे पास कौन सा देश है, इधर चाइना है, चाइना का जो तिब्बत का हिस्सा है वो लोकेटेड है। इधर कौन सा एरिया है, इधर आपका पाकिस्तान का इलाका है। इधर, इधर अगर आप देखोगे तो इधर कौन सा इलाका है, ये आपका म्यांमार का इलाका है। बहुत ध्यान समझना इस चीज़ को, ठीक है, बहुत आप अंडरस्टैंडिंग, क्योंकि कई बार क्या होता है कि एक छोटे से इवेंट को हम वहीं तक सोच के रखते हैं, बट ये एक बड़े लार्जर स्केल में अगर आप देखोगे उसका एक तरीके से रिप्रेजेंटेटिव है कि किस तरीके से चीज़ें बदल रही हैं। अब अगर आप समझो कि अगर भारत की बात करें तो भारत बहुत अधिक फोकस कर रहा है कि हमारे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव हो, और यहाँ पे इवन इधर से अगर आप देखोगे तो जापान आके भी मणिपुर और इन सब रीजन में इन्वेस्टमेंट कर रहा है कि इस रीजन में कहीं ना कहीं ज़्यादा से ज़्यादा आप कह सकते हैं कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इम्प्रूव हो। और इसके पीछे रीज़न क्या है कि सभी को पता है कि साउथ ईस्ट एशियन जो कंट्रीज़ हैं, जैसे आपकी थाईलैंड है, कंबोडिया है और मलेशिया है, सिंगापुर है, ये सब साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ हैं। तो ये तेज़ी से डेवलप हो रही हैं। अगर ये तेज़ी से डेवलप हो रही हैं तो इसकी कनेक्टिविटी कैसे इस्टेब्लिश होगी? अगर भारत अपना नॉर्थ ईस्टर्न रीजन बढ़िया से डेवलप करता है तो हम अपना ईजिली कनेक्टिविटी उसके साथ डेवलप कर सकते हैं। और ये 2014 के बाद से इवन हमारी जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है उस पर भी हाईलाइट की, जो हमारी एक नीति है फॉरेन पॉलिसी, उस पर भी हमने कहा कि हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है और कहीं ना कहीं इसकी वजह से किसी ना किसी तरीके से अगर देखा जाए कि ये जो कनेक्टिविटी इस्टेब्लिश होगी तो इसमें हमारा जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन उसका विकास भी होगा। चाइना के लिए ये अच्छा नहीं है। चाइना को लगता है कि यार अगर इस तरीके का डेवलपमेंट होगा तो कहीं ना कहीं चाइना के पास बहुत सारे जो देश हैं वो आपके प्रेजेंट हो जाएंगे। जैसे जापान क्लोज आ गया और यूएसए भी क्लोज आ सकता है क्योंकि भारत का उनके साथ एक प्रकार से भी अच्छा रिलेशन डेवलप हो रहा है। तो इस वजह से उस, वो कोशिश करेगा कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में डिस्टर्बेंस जो है वो बना रहे। और इवन जो म्यांमार है, म्यांमार में भी कू कैरी आउट किया गया था, मतलब जो मिलिट्री रूल वहाँ पे है जिसको चाइना सपोर्ट करता है और म्यांमार को जो बोला जाता है वो म्यांमार करता है। तो एक तरीके से हम यहाँ से ब्लॉक्ड हैं कि इस जब तक म्यांमार के साथ चीज़ें ठीक नहीं होती हैं तब तक हमारा जो कई सारे प्रोजेक्ट हैं जिसके माध्यम से हम साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज से जुड़ना चाहते हैं वो बहुत थोड़ा मुश्किल होगा, ये डिले होता जाएगा। अब अगर आप इस रीजन में देखो तो इस रीजन के अंदर एक तरफ अक्साई चीन का इलाका है जहाँ पे चाइना ने कब्जा कर रखा है, जिसे आप कह सकते हो कि KASHMIR लद्दाख ऑक्यूपाइड चाइना, और एक कुछ इलाका है जो कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड KASHMIR रीजन है। अब ये दोनों रीजन अगर देखा जाए तो इन दोनों रीजन की वजह से ये लोग हमेशा से चाहते हैं कि इधर से चाइना अपना प्रेशर डेवलप, पाकिस्तान अपना करता है, इधर से अगर देखा जाए तो चाइना अपना प्रेशर डेवलप करता है। अब अगर सपोज करो KASHMIR के अंदर ये मेजर इवेंट होते हैं, जैसे G20 का इवेंट हो गया, इसके अलावा जैसे miss world का इवेंट हो गया, तो इंटरनेशनल लेवल पे एक परसेप्शन डेवलप होगा, पॉजिटिव परसेप्शन डेवलप होगा। और, और इस रीजन को अगर कहा जाए तो इसे धरती का स्वर्ग रीजन भी कहा जाता है। अब इस वजह से क्या है, यहाँ पे टूरिज्म बहुत अधिक इंक्रीज होगा। जैसे पहले के टाइम पे काफ़ी सारे ऐसे इवेंट होते थे जिससे कि इस रीजन का जो परसेप्शन था वो इतना अच्छा नहीं था, एक पॉजिटिव परसेप्शन नहीं था। इंटरनेशनल माइंडसेट की जब हम बात करते हैं कि जैसे स्नो, जो आपका स्टोन, स्टोन थ्रोइंग और बहुत सारे ऐसे इवेंट होते रहते थे, यही कुछ ऐसे रीज़न थे जिसकी वजह से ये इलाका न्यूज़ में रहता था। जैसे अभी फ़िलहाल के लिए चीन ने क्या कर दिया, G20 event होना है तो उसमें उसने पहले ही गलत मैप जो है वो दायर कर दिया, मतलब जारी कर दिया। उसने ये दिखाने की कोशिश की कि देखो ये जो इलाका है इस इलाके में मेरा कब्जा है, ये इलाका है ये डिस्प्यूटेड है, इस टाइप का मैसेज देने की प्रयास किया। कई सारे इंडिया का जो हिस्सा अपने मैप में शो किया। अब अगर miss world जैसा इवेंट होता है तो एक पॉजिटिव परसेप्शन डेवलप होगा, पॉजिटिव परसेप्शन से टूरिज्म डेवलप होगा, वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा और कई प्रकार के जो इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में वो आपका होना शुरू होगा। क्योंकि ये जो रीज़न है, ये रीज़न रॉन्ग रीजन के लिए ज़्यादा न्यूज़ में रहता था। अब ये रीज़न क्या होगा कि जैसे G20 इवेंट है, miss world event है, फिर और भी कई सारी चीज़ें ये इवेंट मतलब ये फेमस हो जाएगा अगर ये जगह में ये इवेंट सक्सेसफुल हो रहा है या होता है, तो ये काफ़ी अच्छा एक पॉजिटिव रहेगा इस रीजन के लिए और कंट्री के लिए भी, क्योंकि ये बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है। तो ओवरऑल इस रीजन में जब इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट होंगे तो कहीं ना कहीं आ, इंडिया का जो ये पूरा का पूरा आ, पूरा का पूरा जो रीजन है ये आ, आपका इकोनॉमिकल सेंस में भी डेवलप होगा। और इंटरनेशनल लेवल पे जब भी हम बात करते हैं कि इस पूरे रीजन में अगर अच्छा डेवलपमेंट है तो कैसे इंटरनेशनल कनेक्टिविटी हम डेवलप कर सकते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पे कैसे हम कनेक्टिविटी जो है डेवलप कर सकते हैं, तो उस पर भी अगर चाहे वो पार्टिसिपेशन बाद में चाइना के साथ डेवलप हो या पार्टिसिपेशन फ्यूचर में यूएसए के साथ डेवलप हो या किसी देश के साथ डेवलप हो, बट ओवरऑल अगर रीजन डेवलप्ड है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, तो इससे काफ़ी हद तक भारत के पास भी एक एडवांटेज रहेगा और वो आगे बढ़ेगा। तो ये सब इवेंट आपको ध्यान में रखना है। ये ऐसा नहीं कि सिर्फ एक इवेंट हमने डिसाइड कर लिया। ये क्वेश्चन आज आज मैंने आपको the Hindu सेशन में दिया था। The Hindu का सेशन कल सुबह सात बजे होगा। तो Pacific decadal oscillation along with ENSO will shape future climate in Indian subcontinent, आप लोग लिखो। telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इस चैनल को जरूर से आप लोग सब्सक्राइब करें और ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स का एक अलग तरीके से एनालिसिस, खासतौर से जो इंटरनेशनल लेवल के हैं, उनको अगर आपको इंटरेस्ट है तो जरूर से इस चैनल से जुड़ें, Saurabh Pandey UPSC channel से। आईएएस एग्जाम की तैयारी करें तो आप free pdf Saurabh Pandey ये जो free pdf है जो इस चैनल पे होते हैं उसके G S reporter dot com में जाके download कर सकते हैं। ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट और साइंस की जो मैगजीन है वो आप download कर सकते हैं फ्रीली। तो आज के लिए इतना ही। I hope ये सेशन आपके helpful रहा होगा। Thank you everyone, thank you.